बिहार शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak और IMA इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के पूर्व अध्यक्ष Dr. Ajay के बीच जबरदस्त भिड़ंत हुआ है। दोनों आपस में भिड़ गए हैं, बड़े बड़े आरोप लगाए हैं Dr. Ajay ने KK Pathak के ऊपर। उसके बाद KK Pathak कहां मानने वाले हैं, KK pathak भी एक्शन में आ गए हैं। मैं पूरी तस्वीर आप लोगों को दिखाऊंगा, विस्तार से सब कुछ बताऊंगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ कुमार कौशिक। जी हां, IMA के पूर्व अध्यक्ष Dr. Ajay ने KK Pathak के ऊपर आरोप लगाया है कि उन्होंने मुझे भद्दी भद्दी गालियां दी हैं और इसको लेकर के Dr. Ajay ने ये कहा है कि मैं अब इसकी शिकायत बड़े लेवल पर करूंगा, कानूनी नोटिस भेजूंगा। और ये सुनते ही KK Pathak एक्शन में आ गए और पलटवार उन्होंने कर दिया है, कानूनी नोटिस उनको ही भेज दिया है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak पर IMA के पूर्व अध्यक्ष Dr. Ajay ने भद्दी भद्दी गालियां देने का आरोप लगाया है। इस आरोप के बाद अब विवाद बढ़ता जा रहा है। KK Pathak ने अपने अधिवक्ता के माध्यम से इंटरनेट मीडिया में Dr. Ajay kumar द्वारा आपत्तिजनक टिप्पणी को लेकर कानूनी नोटिस भेज दिया है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak और इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के पूर्व अध्यक्ष के बीच विवाद बढ़ता जा रहा है। KK Pathak ने अपने अधिवक्ता नरेश दीक्षित के माध्यम से इंटरनेट मीडिया में Dr. Ajay kumar द्वारा आपत्तिजनक टिप्पणी को लेकर कानूनी नोटिस भेजा है। नोटिस में KK Pathak ने उनसे माफी मांगने के लिए कहा है। माफी नहीं मांगने की स्थिति में उन पर कानूनी कार्रवाई की बात भी कही गई है। इधर Dr. Ajay kumar के मुताबिक वह शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak को कानूनी नोटिस भेजेंगे। उनका कहना है कि KK Pathak ने उन्हें भद्दी भद्दी गालियां दी थी, क्योंकि एक चैनल को दिए साक्षात्कार में उनकी टिप्पणी से पाठक आहत हुए थे। Dr. Ajay ने कहा कि उन्हें मोबाइल फोन पर उस वक्त गाली दी गई जब वे परिवार के साथ राज्य के बाहर छुट्टी मना रहे थे। गाली सुनते ही फोन बंद कर दिया। उन्होंने कहा कि वह मुख्य सचिव आमिर सुबहानी और मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव दीपक कुमार से इस घटना की लिखित शिकायत करेंगे। अगर कोई कार्रवाई नहीं हुई तो KK Pathak को कानूनी नोटिस देंगे, अदालती लड़ाई लड़ेंगे। तो सुना आपने, Dr. Ajay का कहना है कि जब मैं बिहार से बाहर अपने पूरे परिवार के साथ था, KK Pathak ने फोन करके मुझे भद्दी भद्दी गालियां दी। इधर KK Pathak का आरोप है कि उन्होंने उनके ऊपर आपत्तिजनक टिप्पणी की और दोनों तरफ से अब वार पलटवार जारी है। KK Pathak ने इंटरनेट मीडिया के द्वारा उनके ऊपर नोटिस भेज दिया है और अब IMA के पूर्व अध्यक्ष KK Pathak भी तैयारी में हैं कि बड़े लेवल पर मैं शिकायत करूंगा, कार्रवाई नहीं हुई तो फिर मैं लीगल नोटिस भेजूंगा, कानूनी नोटिस भेजूंगा। तो देखने वाली बात यह है कि कौन जीतता है। KK Pathak बड़े सख्त प्रशासक माने जाते हैं, कड़े तेवर वाले व्यक्ति हैं। तो देखते रहिए deswanews, देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए। धन्यवाद।